Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप javascript की मदद से किसी भी पेज का बैकग्राउंड कैसे चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो पेज का ही बैकग्राउंड आप चेंज कर सकते हैं या फिर किसी स्पेसिफिक डिव का भी आप, जैसे डिव टैग होता है, या किसी सेक्शन का, किसी एरिया का अगर आप बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं तो javascript की मदद से कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मैं विजुअल स्टूडियो कोड में ओपन कर लेता हूँ। मैं आपको भी रिकमेंड करता हूँ कि आप इसी कोड को यूज़ करें कोडिंग के लिए, मतलब इसी एडिटर का ही आप यूज़ करें। ठीक है, तो सिंपल यहाँ पे हम कंट्रोल एन करते हैं, इससे हमारे पास न्यू टेक्स्ट डॉक्यूमेंट आ जाएगा। ठीक है, अब इसे मैं यहाँ पे कंट्रोल कुछ भी लिख के मैं इसे कंट्रोल एस कर लेता हूँ। कंट्रोल एस करने के बाद क्या है, हमें लोकेशन देगा कहाँ पे सेव करना है। तो यहाँ पे आपको लिख देना है test dot H T M L. ठीक है, तो HTML में हमारा ये पेज जो है, यानी कि ये फाइल सेव हो गया। अब मैं दिखाता हूँ आपको ये कहाँ पे हमारा, ये रहा test dot H T M L. अभी मैं अगर इसे ओपन करता हूँ तो ये बिल्कुल ब्लैंक दिख रहा है और यहाँ पे जे के डी जे एफ जो मैंने टाइप, जो मैंने टाइप किया था वो दिख रहा है अभी। ठीक है, तो मैं बाकी सभी को क्लोज़ कर देता हूँ, क्लोज़ अदर टैब्स, सिर्फ मैं इस टैब को रखता हूँ, इसे मैंने क्लोज़ कर दिया। अब क्या करना है, बेसिक स्ट्रक्चर हमें बनाना है। ठीक है, बेसिक स्ट्रक्चर बनाने के लिए एक यहाँ पे मैंने शॉर्टकट बटन दबाया जो कि यहाँ पे एक्सक्लेमेशन मार्क है। ठीक है, इसे मैंने टाइप करके टैब बटन दबाया तो ये हमारा बेसिक स्ट्रक्चर जो है बन के आ गया। अब क्या करना है, यहाँ पे अगर मैं यहाँ इसे सेव कर दूँ अभी और मैं यहाँ पे आकर रिफ़्रेश करता हूँ इसे, तो ये बिल्कुल ब्लैंक हो गया। अब क्या है, बैकग्राउंड अगर चेंज करना है तो HTML में तो हम बहुत ही आसानी से कर सकते हैं कि यहीं पे हम इनलाइन स्टाइलिंग अगर इसे कर दें, स्टाइल इक्वल टू बैकग्राउंड लिखना है। अब कौन सा कलर देना है आपको, जैसे मैंने कर दिया रेड। ठीक है, अब इसे मैंने कर दिया कंट्रोल एस। अब आके अगर मैं यहाँ पर रिफ़्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हैं बैकग्राउंड हमारा बिल्कुल रेड हो गया। तो इसे हम javascript की मदद से कैसे करेंगे वो देखना है। तो इसके लिए आपको हेड टैग में आना है और एक स्क्रिप्ट का सेक्शन खोलना है, स्क्रिप्ट।
स्क्रिप्ट का स्पेलिंग ठीक है, स्क्रिप्ट हाँ ठीक है, आ गया। इसके अंदर हमें जो है कोड लिखना पड़ेगा बॉडी टैग का। तो बॉडी में अगर जैसे हमें javascript में अगर इसे हमें एक्सेस करना है, इसे टारगेट करना है, इसके ऊपर कोई भी काम करने के लिए हमें इसे पहले इसे ढूंढना पड़ेगा कि हमारे डॉक्यूमेंट में कहाँ पे है ये। तो उसके लिए हम इसे आईडी असाइन कर देते हैं, ID equal to main container कर देते हैं, क्योंकि सारा चीज़ इसमें ही होता है। तो मेन कंटेनर हमने कर दिया इसे आईडी। अब इसे हमें टारगेट करना है। टारगेट कैसे करेंगे? डॉक्यूमेंट, पहले वीडियो में भी मैंने बताया आपको, document dot get element by ID. आप देख सकते हैं विजुअल स्टूडियो कोड में क्या बेनिफिट है कि हमें सजेशन में आते ही रहता है, ठीक है। तो उसमें स्पेलिंग मिस्टेक होने का बहुत ही कम चांस होता है। तो आप देख सकते हैं, लेकिन फिर भी आपको याद करना है कि ये स्पेलिंग हमें कैसे लिखना है। Document dot get element by ID, उसके बाद यहाँ पे हमें देना है आईडी का नाम। आईडी का नाम क्या है? मेन अंडरस्कोर कंटेनर, ठीक है। आईडी आप जब भी दें तो बीच में स्पेस नहीं होना चाहिए, तो इसलिए आप अंडरस्कोर या डैश का साइन लगा के आप इसे कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं फंक्शन हमारा ये सॉरी javascript में हमने लिख दिया document dot get element by ID और यहाँ पे हमने कर दिया वो। अब इसमें क्या करना है, हमें इसका स्टाइलिंग चेंज करना है, तो इसे करना है डॉट स्टाइल। फिर स्टाइल के अंदर हमें क्या करना है, बैकग्राउंड कलर, ठीक है, बैकग्राउंड कलर। अब यहाँ पे इक्वल का साइन देंगे और यहाँ पे आके हम यहाँ लिख देंगे ग्रीन। अभी तो हमारा ये हो गया, लेकिन अभी ये इस पर अप्लाई नहीं होगा। अप्लाई क्यों नहीं होगा? अप्लाई इसलिए नहीं होगा क्योंकि हमने इसे किसी तरह से अभी कॉल नहीं किया है। कॉल करने के लिए क्या करना होगा कि हमें यहाँ पे इसके अंदर ऑन लोड वाला फंक्शन चलाना पड़ेगा, ठीक है। और इसे हम फंक्शन दे देते हैं F I S T first load, और इसे हम फंक्शन में दे देंगे। फंक्शन कैसे बनाते हैं, यहाँ पे F I S T first load, first load के फंक्शन हमने बना लिया। अब इसके अंदर हमें जो है इसे डाल देना है। तो अब ये हमारा जो है फंक्शन के अंदर आ गया, देख सकते हैं। इस फंक्शन पे अगर जो भी कॉल करेगा तो हमारा क्या होगा कि ये आईडी का बैकग्राउंड हमारा जो है ग्रीन हो जाएगा, ठीक है। अब चाहे यहाँ पे कोई सा भी आईडी आप दे दें। तो अभी हमारा आईडी बॉडी वाला आईडी है, तो इसे करते हैं सेव और आते हैं यहाँ पे और रिफ़्रेश करते हैं। तो अब देख सकते हैं हमारा ग्रीन हो गया ये। अब मैं चाहता हूँ कि इसकी आईडी मैं हटा दूँ यहाँ से, या रहने देता हूँ इसे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं एक और डिप बनाना चाहता हूँ अलग सेक्शन, डिव बना के मैं इसे साइज़ दे देता हूँ। आप इसे साइज़ वगैरह सब चीज़ दे सकते हैं javascript से ही। तो मैं यहाँ फ़िलहाल अभी बैकग्राउंड चेंज करने के लिए आपको बता रहा हूँ। तो इसे मैं स्टाइलिंग दे देता हूँ, इसका हाइट मैं दे देता हूँ सिर्फ H I H E I G H T height, इसे करते हैं 200 पिक्सल का। और इसे आईडी भी दे देते हैं हम, आईडी इसे हम दे देते हैं, इसकी आईडी हम दे देते हैं सेकंड कंटेनर, सेकंड कंटेनर। अब जो सेकंड कंटेनर है वो हम यहाँ पे दे देते हैं कॉल फंक्शन में सेकंड कंटेनर। तो अब क्या होगा, यहाँ पे मेन कंटेनर का बैकग्राउंड चेंज नहीं होगा, सिर्फ उसके अंदर जो डिव टैग है उसका जो है बैकग्राउंड ग्रीन हो जाएगा। आप देखना, मैं अगर इसे करूँ रिफ्रेश तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सिर्फ हमारा किसका हुआ, इस वाले आईडी का। अब ये 200 पिक्सल मैंने इसलिए दिया क्योंकि अगर मैं इसे कुछ भी नहीं देता तो आपको यहाँ पे ये दिखाई नहीं देता, इसलिए हमें दो पिक्स, 200 पिक्सल देना पड़ा इसे। अब क्या करते हैं, आपको लग रहा होगा कि ये तो बिल्कुल ऊपर आ गया, इसके नीचे, इसके बराबर ही आ गया। तो अभी हमारे बॉडी टैग में कुछ है नहीं, सबसे पहला एलिमेंट यही है, तो इसलिए हमें ये दिख रहा है। अगर मैं इसे अलग-अलग बनाऊं, इसे मैं करता हूँ, इसे मैं करता हूँ वन कंटेनर, इसे करता हूँ टू कंटेनर, इसे करता हूँ थ्री कंटेनर, और सभी का मैं अलग-अलग कलर दूंगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये है हमारा, ठीक है। अब इसे करते हैं फर्स्ट कंटेनर, दो नंबर का कंटेनर, और ये हो जाएगा तीन नंबर का कंटेनर। अब सभी का मैं कलर अलग-अलग चेंज करता हूँ, पहला का ग्रीन, दूसरे का रेड और तीसरे का येलो। अगर मैं इसे रिफ़्रेश करूँ तो आप देख सकते हैं तीनों का कलर अलग-अलग है और ये बिल्कुल javascript से मैंने किया है, ठीक है। आप इसे इनलाइन स्टाइलिंग से भी कर सकते हैं, लेकिन इस पर क्या है कि कंट्रोलिंग हमारा बहुत ही कम रहता है। अगर डायनेमिकली हमें चेंज करना है, जैसे मान लिया जाए अगर फ्यूचर में हमें कुछ अपडेट करना हो तो हम सिर्फ इसे चेंज करेंगे, हमारा सारा जितना भी है इस आईडी का सब हो जाएगा। अगर हम यहाँ पे इनलाइन कोडिंग करते हैं तो क्या होगा कि हमें सब पे एक एक पेज पे जा जा के हमें सारा चेंज करना होगा। तो ज़्यादा बेनिफिट और हैबिट आपको इसमें बनाना है कि आप javascript की मदद से आप स्टाइलिंग करें। उससे क्या होगा कि जो भी आप फ्यूचर में चेंज करना चाहेंगे वो डायनेमिकली आप चेंज कर पाएंगे।
ओके, आप यहाँ से सिर्फ बैकग्राउंड कलर ही नहीं चेंज कर पाएंगे, आप बहुत कुछ कर सकते हैं इसमें। अब जैसे येलो वाले का मैं दिखाता हूँ आपको, ठीक है, येलो वाले का नहीं, मतलब तीन नंबर का जो कंटेनर है उसकी बात कर रहा हूँ मैं। इसे मैं चाहता हूँ कि इसका जो हाइट है, ठीक है, हाइट मैं इसका देना चाहता हूँ सौ पिक्सल का, सौ नहीं पचास ही करते हैं इसे। अब देखना क्या होगा, मैंने उसे यहाँ से दे रखा था कितना, दो सौ पिक्सल का। अब मैं इसे इसके थ्रू, फंक्शन के थ्रू मैं इसे कर दिया फिफ्टी पिक्सल, ठीक है। मैं इसे करता हूँ कंट्रोल एस। अब मैं यहाँ जाऊँगा, अब देखना अब इसका जो हाइट है ये कम हो गया। तो आप सिर्फ बैकग्राउंड ही चेंज नहीं कर सकते, आप बहुत कुछ कर सकते हैं। आप इसे हाइड भी कर सकते हैं यहाँ से, जैसे स्टाइल है, डिस्प्ले इक्वल टू यहाँ पे नन कर देंगे तो ये हमारा डिस्प्ले जो है मतलब नन हो जाएगा और ये हमारा गायब हो जाएगा। देखना रिफ्रेश किया, ये हट गया। अब फिर से आगे चल के अगर हमें इसे आगे चल के अगर हमें इसे डिस्प्ले वापस ले आना है तो इसे नन की जगह हमें करना है ब्लॉक। कंट्रोल एस किया, अब मैं करता हूँ इसे, तो आप देख सकते हैं पहले ये हाइड हुआ, फिर अपने आप ही ये डिस्प्ले हो गया। तो इसकी मदद से आप बहुत कुछ कर सकते हैं। मैं HTML वाले सीरीज़ में आपको बताऊंगा कि स्टाइलिंग कैसे करते हैं। वहाँ पे जो भी स्टाइलिंग मैं बताऊंगा उसे आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं javascript की मदद से। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.